ये स्वेटर अच्छी लग रही है ना, ये मेरी मम्मी ने बुनी हुई थी, ये मैं बचपन में पहनती थी अपने स्कूल के टाइम पे, कॉलेज में भी एक बार पहना था मैंने, नहीं कॉलेज में नहीं पहना था, स्कूल में पहना था। तो मुझे लगा कि आप लोगों के साथ भी शेयर करूं, इसके ऊपर ज़रूर वीडियो बना दूं। बढ़ते अपने टॉपिक की तरफ। आज का टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज मैं आपको कुछ ऐसे लक्षणों के बारे में बताने वाली हूँ जो कि महिलाओं में दिखते हैं जब अगर उनके शरीर से अंडा रिलीज़ होता है तो। और ये लक्षण भी बहुत ज़्यादा देखना ज़रूरी होता है क्योंकि अगर आप बहुत दिनों से बेबी कंसीव करने के लिए प्लानिंग कर रहे हैं और अनफॉर्चुनेटली अगर हो नहीं पा रहा है तो आपको सही टाइम पे जो अगर आपका ओव्यूलेशन का समय होता है, जिस समय आपके शरीर से अंडा रिलीज़ होता है, उस टाइम पे अगर आप रिलेशन प्लान करते हैं तो आपकी प्रेगनेंसी के कंसीव होने के 110% चांसेस और भी ज़्यादा हो जाते हैं। तो ये लक्षण आपको शरीर में नोटिस ज़रूर करना चाहिए, जो कि मैं वन बाय वन आपको बताती जाऊंगी। तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल Twins My World पे स्वागत है। तो वो लक्षणों में सबसे इंपॉर्टेंट जो लक्षण होता है वो होता है आपकी डेट का कैलकुलेशन। कई बार महिलाएं डेट के कैलकुलेशन में ही कंफ्यूज हो जाती हैं, तो उनको समझ में नहीं आता है कि किस टाइम पे लक्षण को देखना चाहिए या फिर किस टाइम पे लक्षण को देखना नहीं चाहिए। तो कई बार आप मिस भी कर सकते हैं। तो जो भी आपके पीरियड की साइकिल होती है, मे बी शायद 28 दिन की हो या 30 दिन की हो, 32 दिन की हो, तो ऑन एन एवरेज मैंने अगर 30 दिन को आपके मेंस्ट्रुएशन साइकिल का लेंथ को अगर मान लिया तो उसको आपको 3 से डिवाइड करना है। तो 3 से डिवाइड करने के बाद जब आपको 10 दिन मिलते हैं, फिर दूसरा 10 दिन का एक पार्ट मिलता है और तीसरा 10 दिन का पार्ट मिलता है। तो पहले 10 दिन को आप छोड़ दीजिए और लास्ट के 10 दिन को छोड़ दीजिए। ये जो बीच के जो 10 दिन होते हैं वो हाईली फर्टाइल होते हैं। तो ये जो बीच का जो 10 दिन होता है उस समय आपके लक्षण दिखने के चांसेस होते हैं और इसी टाइम पे आपको लक्षण देखने के लिए मिलते हैं। अब वो लक्षण कौन-कौन से होते हैं? सबसे पहला जो लक्षण होता है वो आपके शरीर में काफ़ी ज़्यादा डिज़ायर का बढ़ जाना, यानी कि जो लिबिडो होती है उसकी इन्हेंसमेंट आपको वहाँ पर दिखाई देगी, आपको काफ़ी ज़्यादा ये फीलिंग ज़्यादा लगेगी। मतलब जिस टाइम पे आपका ओव्यूलेशन होने वाला होता है, जो फर्टाइल डेज होते हैं, उस टाइम पे आप ज़्यादा एक्टिव हो सकते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, आपके प्राइवेट पार्ट के थ्रू कुछ ऐसे डिस्चार्ज होते हैं, वो डिस्चार्जेस भी ये शो करते हैं कि आपके शरीर से अंडा अभी फूटने वाला है, निकलने वाला है, आपका ओव्यूलेशन डे स्टार्ट होने वाला है। तो होता क्या है कि आप अपने नॉर्मल जो भी आपके डिस्चार्जेस होते हैं उसमें आपको कुछ थोड़ा सा डिफरेंट उस टाइम पे ज़रूर लगेगा। मतलब ये जो बीच के 10 दिन होते हैं वो भी स्पेशली अगर मैं स्टार्टिंग के जो 5 दिन होते हैं उसकी अगर मैं बात करूं, यानी कि 14-15वां जो दिन होता है वो हाईली फर्टाइल होता है। उस टाइम पे आपको कुछ अपने डिस्चार्ज में भी अंतर नज़र आएगा। वो डिस्चार्ज हल्का सा लसलसा हो सकता है, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट जिसमें कोई स्मेल नहीं होगी, बिल्कुल क्लियर जो डिस्चार्ज होता है वो जो कि एग वाइट जैसा लगता है, तो वो आपके अंडा रिलीज होने के भी संकेत को दर्शाता है कि आपके शरीर से अब अंडा रिलीज होने वाला है और यही सही समय है जिस टाइम पे आपको रिलेशन प्लान करके आप अपने बेबी को प्लान कर सकते हैं, कंसीव को प्लान कर सकते हैं।
थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट तब होती है कि जब भी अंडा रिलीज होता है तो ऑल्टरनेट मंथ या तो किसी लेफ्ट ओवरी से होगा या तो राइट ओवरी से होगा, और अगर ट्विन होंगे तो दोनों से भी हो सकता है, लेकिन जनरल केसेस में लेफ्ट से होगा या तो राइट से होगा। आपके पास दो ओवरीज होती हैं, तो अगर जब भी लेफ्ट ओवरी से अगर अंडा रिलीज होता है तो आपको लेफ्ट एब्डोमेन में थोड़े लोअर पार्ट में आपको हल्की सी क्रैम्पिंग महसूस होगी या फिर हल्का सा माइल्ड सा पेन आपको फील होगा। उसी तरह से अगर राइट के साथ भी होती है तो राइट के साइड में भी आपको हल्की सी क्रैम्पिंग महसूस हो सकती है, जो कि बिल्कुल नॉर्मल है। तो ये जो बीच के 10 दिन होते हैं उस टाइम पे आपको अगर ये सारे सिम्टम दिखाई देते हैं तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपके शरीर से अंडा रिलीज होने वाला है। और भी बहुत सारे अलग-अलग सिम्टम्स होते हैं, अगर आप जानना चाहते हैं और भी ज़्यादा ओव्यूलेशन के बारे में तो आपको इस वीडियो को क्लिक करके ज़रूर देखना चाहिए, ताकि आप अपने ओव्यूलेशन को समझकर और रिलेशन प्लान करके अपनी प्रेगनेंसी को प्लान कर सकते हैं। और प्लानिंग होने के बाद जब अगर आपका इम्प्लांटेशन होता है तो ये इम्प्लांटेशन क्या होती है उसके बारे में भी डिटेल नॉलेज मैंने सेकंड वीडियो में दी हुई है, तो उसको भी क्लिक करके आप देख लीजिएगा कि ये इम्प्लांटेशन होती क्या है और इस टाइम पे सावधानी रखना Ovulation time से भी ज़्यादा ज़रूरी क्यों होता है। Thank you so much for watching Twins My World.